हेलो दोस्तो मैं हूँ आपका होस्ट सेंडी और मैं हूँ सोनिया और आप देख रहे हैं नहीं खब पुरानिक परंपराओं और रिती रिवाजों के कारण भारतिय संस्कृति सदैब कोतुहल का विशे रही है दोस्तो भारत में कुछ ऐसी भी परंपराएं हैं ऐसी भी रिती रिवाज हैं जो बहुत अजीब हैं लेकिन सच हैं दोस्तो आज इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी ही परंपरा के बारे में बताएंगे जिसके बारे में सुनकर आपको काफी हैरानगी होगी इस परंपरा के अनुसार 15 दिन तक लड़कियों को निवस्तर रखा जाता है और उनकी पूजा की जाती है इतना ही नहीं दोस्तों पिता खुद अपनी बेटी को इस परंपरा में हिस्सा लेने के लिए भेजता है बाप रे बाप ये कैसी पूजा मैं तो कभी न जाओ अरे तुम्हें भेजी कोन रहा है तो चलो दोस्तों देखते हैं इस वीडियो में कि क्या है वो परंपरा दोस्तों तमिलनाडू के मैधूर जिले में येजिया काथा अम्मान मंदिर में ये परंपरा निवाई जाती है आसपास के लगवक 60 गाओं के लोगों का मानना है कि अगर इस अनुष्ठान के लिए उनकी बेटी का चैन होता है तो वो बहुत भाकेशाली है दोस्तों इस रशम की शुरुवात होती है पंडित के सामने प्रेट से जी हाँ दोस्तों एक पंडित यानि पुर्ष के सामने कुछ लड़कियां प्रेट निकालती हैं उसके बाद वो पंडित उन लड़कियों में से साथ लड़कियों को अनुष्ठान के लिए चुनता है जिसके बाद उन लड़कियों को 15 दिनों तक मंदीर के एक कमरे में नगर अवस्ता में रखा जाता है लड़कियों को कमर के उपर कुछ भी पहनने की जाज़त नहीं होती है 15 दिन तक ये लड़कियां मंदीर के पुजारी की देखरेक में रहती है इन 15 दिनों में ना तो लड़कियों को किसी से मिलने की जाज़त होती है और ना ही माता पिता से मिलने की जाज़त पूजा पाठ के इन 15 दिनों तक लड़कियों के उपरी हिस्से में फूल माला और जेवर होते हैं प्राचिन काल से चली आ रही ही इस परंपरा को निभाने के लिए 60 गाओं के लोग हिसा लेते हैं शुकर है हमारे गाओं में ऐसे कोई परंपरा नहीं है बचके तुम नहीं तो पतानी पंडित का क्या हाल होता दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बोक्स में ज़रूर बताएं अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें और अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें धन्यवाद